कल की class में recap दे रहा हूं है, क्या हुआ था कल, velocity at any angle, velocity at any angle and anytime, कल की class में result क्या निकले थे, v equals to u cos theta by cos phi, यह result निकला था कल, और tan phi equals to tan theta minus gt by u cos theta, यह result कब का है, जब आपने एक body को फैका, वो किसी position पे जाके v velocity रखती है, u से फैका गया, theta यह एंगल 5 बन गया, ऐसा था ना, कल आपकी class में last topic यह था, मैंने आपको कहा था, top पे पहुंचके और landing के time पे, v बताना है और angle बताना है, है ना, कैसे आएगा, देखो, सबसे पहले top डालिए, add the top, heading डालो, add top, अगर आपने इसको फैका, कैस की velocity यहां जाके horizontal हो जाएगी, के नहीं हो जाएगी, वो लोग कितने से फैका था, u से, angle कितना, component टूटे, u cos theta, u sin theta, कोई problem यहां तक, u cos theta and u sin theta, done, यहां जाके velocity क्या होने वाली है, पता नहीं, माल लेता हूँ अभी कितनी है, वी, देखो, अगर आप concept लगाना जानते हो, तो आपको पता है कि horizontal वाली कभी change नहीं होती, तो यह u cos theta है, तो पक्का यह भी कितनी आएगी, u cos theta, लेकिन इससे पहले मिरको tangent phi निकाल ला है, देखो, tangent phi equals to 10 theta, minus gt by u cos theta, यह जो t है, क्या यह t by 2 होगा यहां पर, आपकी पूरी जर्णी का समय कितना लगता है, capital T, आदिका कितना लगेगा, t by 2, t by 2, कितना आएगा, t कितना होता है, 2u sin theta by g, यह कितना आएगा, u sin theta by g, सही है, बरो यहां पर, 10 theta equals to minus g, u sin theta u से u कट गया, g से g cancel हो गया, कहे g 10 theta बन गया के नहीं बन गया, sin theta by, sorry, 10 theta minus 10 theta, यहां तक कोई problem, बर के दिखाऊ, g, u sin theta by g divided by, u cos theta, g से g cancel, u से u cancel, sin theta by cos theta, बोलो 10 theta minus, 10 theta, बोलो 10 phi कितना आए, 0 आ रहा है, तो 10 phi कितना आ गया, phi कितना आ गया, 0 degree, तो phi 0 degree आ गया, है ना, क्या phi 0 आने के बाद इसमें बर दें, मैंने कल आपको क्या कहा था, इस formula में से phi निकालो, और यहां बर दो, है ना, phi कितना आ गया, cos 0 बरो, v कितना आएगा, हाँ, तो v कितना आ गया, u cos theta, पता ही दा में तो ही, horizontal वाली velocity कभी भी change, top पे पहुँचके भी क्या रहेगी, u cos theta रहेगी, कोई problem यहां तक, किसका case है, यह top पे पहुँचके, landing के time पे, at the time of, landing हो रही है, तो उस time पे, बताएगे, T कितना होगा, T, capital T, कितना होगा, इस वाले formula में भरो, इस वाले में, 10,5, भाई, देखना नहीं है, हाथ चलाने हैं, करो इसको, यह जो खाली बेटे हैं, 10,5 भरो यहां से, 10 theta, minus, minus gt by u cos theta, बोलो, g, T के value क्या होगा, 2u sin theta by g by u cos theta, सही है क्या, काट दो, क्या 10,5, equals to 10 theta, minus 2 10 theta, यहां था कोई problem, आगे, 10,5, equals to minus 10 theta, minus 10 theta, किसको यह बातें पता है, कि sin, sin minus theta, minus sin theta होता है, अगर tangent और sin के अंदर angle के साथ minus है, तो वो बाहर आ जाता है, तो यहां देखो, अगर यह बाहर आया है, तो पक्का यहां क्या है, तो यहां पर अंदर minus थान आईए, तभी तो इस से यह आया होगा, तो बोलो, tangent 5, 10 minus theta, 5 इसके बराबर, 5 equals to minus theta, यहां तो कोई problem, अगर मैं इसका diagram बनाऊ, diagram बनाते वह, यह देख, क्या आपको लग रहे, landing के time पर यह ऐसा हैगा, क्या मैं मालनो उसकी velocity v है, I don't know क्या है, लेकिन मुझे बताइए, क्या horizontal के साथ angle देखे हैं, तो क्या यह minus theta नहीं आगया, देखो, उल्टा यह, नीचे भी है, तो यह minus theta आगया, अंची का समझ में आ रहा है, minus theta, अब, क्या minus theta आगया तो इसमें बर दे, बोलो, v कितना आएगा, v equals to u cos theta, cos minus theta, बोलो cos minus theta, कितना आगया, v equals to minus u, कितना आगया, v equals to, meaning क्या हुआ, बई, v तो u ही है, लेकिन कहां, नीचे, यह दे, कोई problem इसमें, पका, तो v equals to u आगया, meaning, क्या निकल रहे हैं, meaning क्या निकल रहे हैं, अगर तुम किसी को u से फैकोगे, तो u से ही नीचे आएगा, अगर तुम किसी को theta angle से फैकोगे, तो वो theta से ही नीचे आएगा, negative सिरफ क्या दिखा रहे हैं, direction दिखा रहे हैं, बास समझ में आगी, जल्दी उतारो इसमें, cos minus theta क्या होता है, minus cos theta नहीं होता है, cos theta होता है, यह मैंने minus लगाया है, जानके, यह द्यान रखना है क्योंकि नीचे, नीचे की तरफ इसकी velocity होगी, यह minus सिर्फ direction दे रहा है, द्यान रखना इससे नहीं आया यह, cos minus theta क्या होता है, cos minus theta, cos theta होता है, इसको even function बोलते है, even function, यह वाले odd होते है, maths वाले जो पढ़ रहे है, odd function and even function, गल्स में कौन नहीं आ रहा है, 11th class में, इसी का, कल तो आई दिवो, समझ में आ गया, देखो, तुमने एक चीज नॉट की, मैंने, आपको day one, जो इसके formula निकलवाए थे, वो कैसे निकलवाए थे, analogy से, मैंने गा था, एक बोल को ऐसे fact दो, जो formula उसके थे, उसी के formula में, U की जगर क्या बढ़ दिया था, U y बढ़ दिया था, न? क्या, ऐसे case में भी यही होता था, जितने से fact थे, उतने से नीचे आती थी, जितने समय उपर जाने में लगता था, उतना समय, नीचे आने में लगता है, यहां भी क्या result निकल रहा है, जितने से fact आ, उतने से ही नीचे आई V, यहाँ पे क्या value आ गई U, जितने से उपर गई उतने से नीचे आई जितने angle पे फैकी, उतने angle से ही आगे टकराई ध्यानक नाई result सही है next, case number कौन सा है 8 case number 8 डालिए momentum change उतार लो case number 8 डालिए momentum change सीधा सीधा smart तरीके से करा दूँ लंबे वाले तरीके से नहीं कर रहे हैं है ना डालो momentum change momentum क्या होता है बिटे mass into velocity mass into velocity हो गया अज भायो की ट्विशन थी तुमारी वो आया था आज वो वो टोपी वाला नहीं आज बिड़ा case नमबर 8 momentum change अवाज मत करो इसको अगर फोर्मेट दिखाएं तो इस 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 डेल्टा पी चेंज इन momentum अब momentum में change लाने के लिए change का मतलब क्या होता final minus तो आपसे ये तो बोलेगा ना कि यहाँ वाली में और यहाँ वाली में change बताओ पहले वो ground पे थी top पे पहुँची ground से top जाने में कितना momentum का change आया top से bottom में कितना आया bottom से bottom में कितना आया तो ऐसे सवाल पुछेगा आपकी सबसे ज़्यादा standard equation कौन सी होती है पोजिशन कौन सी होती है यहाँ से फैका वापस यहाँ आगा यहाँ पहुचा top पे तो यह कोन है bottom कहाँ पहुच गया top यह क्या है bottom कोई problem यहाँ तक हंजी क्या मैं इस position को one बोल दूँ इस position को इस position को three सही है यहाँ आके velocity बोलो भी दनी है इसके component तोड़ो theta से फैका इसको u post theta इधर u sin theta कौन सा component कौन सा component u x u y and u x कोई problem यहाँ तक यहाँ जाके velocity बोलो कितनी होगा u cos horizontal वाली कभी भी change तो यह भी कितनी होगी u cos theta बात आई यहाँ पे क्या यहाँ से कितने पे टकराएगा u से ठीक है देखो इधर क्या इसका component इधर क्या टूटेगा यह theta था था ना इधर क्या टूटेगा u cos यहाँ क्या टूटेगा u sin theta सही है चलो क्या मैं पहले वाली पोजिशन का momentum लिख लूँ p 1 क्या momentum is a vector quantity mass into velocity अगर मैं यहाँ की बात करूँ बोलो x direction में क्या है mass into x direction वाली velocity कौन u cos i cap समझ मैं है mass into i cap उपर plus m u sin theta आगया p 2 बोलो p 2 क्या p 2 में सरफ कौन सा component है x y है तो j cap कितना आएगा m u cos theta i cap done यही है बस p 3 बोलो m u cos theta i cap minus k u sin theta नीचे mass into velocity m u sin theta j cap समझ मैं आगया आज का काम लिखा है कि नहीं सारा लिखा है यहाँ तक है दिखाए यह सुना दो हां जी बताईए अगर मैं यहाँ पे पहला case बनाता हूँ अगर मैं बोटम से टॉप का चेंज निकालता हूँ बोटम टू टॉप मेरे को निकालना है क्या चेंज इन मोमेंटम क्या गरूँ बोटम से कहा गए बोटम पे कितना था यहां गितना हो गया तो चेंज कैसे आए गा P2-P1 नहीं कर सकते गया vector minus करने नहीं आते i cap में से i cap वाला j cap में से j cap वाला यहां कितना है P2 mu cos theta में से यह जाएगा गया, कटी गया यह minus, क्या minus आएगा यह minus mu sin theta j cap बोलो change in momentum कौनसी direction में आया negative y minus minus j cap समझ में आ रहा है मैं हमेशा बोलता हूँ मेरी बाते है उसको समझ में आएगी जिसका target बहुत strong है समझ गए पर जो खाली 11 वी बारवी करने के लिए बैठा है कहीं भी बैठ जाओ, कोई फरक नहीं पड़ता ठीक गड़ जागे पढ़ा करो 11 वी वाले कोपी यहां खुल रही है तुम्हारी आगे आज मैंने क्या पूछा तुन्हें नहीं किया ना घर पे इससे यह करके लाई है, ड्रोपर वाले क्यों करके ला रहे है तू करके लाई है हाँ मैं बता रहा हूँ, एक, दो, तीन नहीं करके लाई है, करके लाई है अंसी का दिखा, टॉप लेंडिंग वाला करके आई थी, ट्राई, दिखा यू सीजल करके लाई थी नहीं लाई करके दो तिन दिन में बताता हूं तुम्हारे को मैं आदेख डेल्टा पी कोई स्टू माइलस म्यू साइन थीटा जे क्या है डन बोलो जल्दी जल्दी पी 3 माइनस पी 3 माइनस पी 1 मेरे साथ से माइनस 2 2, mu, sin, theta, j cap आएगा कि नहीं आएगा, क्या नोट हुआ, क्या नजर आएगा, वहाँ जितना change in momentum था, यहाँ पर change in momentum उससे double है, तो होना भी चाहिए, यहाँ bottom से top आदा रास्ता, bottom से bottom पूरा रास्ता, तो double change आता momentum, standard cases याद रखिएगा, मैंने जिस format में कराया है, यह बहुत इकर की form में लंबा पड़ता है, इसलिए मैंने कराया नहीं, जुरुत भी नहीं है, तुम्हें एक आदत पड़ गई, किसी भी position पर जाके तुम्हें component तोड़ने आ गई, क्या x वाले को i cap की form में, y वाले को j cap की form में, बस, यह सीखना है, उतारिए जिल्दी, काम क्यों नहीं करके लाई दो, मेरा तो 15 मिंट का भी नहीं था, था, सच बता, मैंने 2 case कहे थे, मैंने कहा थे, टीक ए वैल्लू बरनी है, बस, इसके लागा कुछ नहीं करना था, मैं पहले भी बोल चुका हूँ तुमारे को और अभी भी भी बोल रहा हूँ, मेरी class का record online जा रहा है, मेरे को तो blame तुम कर नहीं सकते, कि सारा online record है, क्या खराया गया है, क्या पढ़ा रहा हूँ, क्या बोल रहा हूँ, सब record है, है न, कमी है तो तुमारे में है, घर जागे 15 मिनिट भी तुमारे पास समय नहीं है, last class में T पे चोटा था, T बरना था, कितनी देर लगती है T बरने में, 7-8 मिनिट में सब कुछ हो जाता है, इतना भी समय तुमारे पास कोपी उठाने का नहीं है, तो जही नीट के सपने क्यों देख रहे हूँ, देखो ही मत, बहुत dedicated तरीके से किसी भी exam को approach किया जाता है, अब भी देखा है, result आता है, तो लोगों की आँखों में आशू आ जाते है, बाई, पता है क्यों, उसके लिए उन्होंने बहुत मैनत करी होती है, इसलिए आते हैं, अगर free में मिलता हो तो उनकों पता ही होता है कि आएगा, तो अपनी नीन, दाओ पे लगाते हैं, तीन गंटे, चार गंटे सोते हैं, ठीक है, थोड़ा सा motivation, self motivation रखिए, motivation दो तरीके का होता है, motivation सबसे गंदी गोली है, यह बाद ध्यान रखना, जितना इसके habitual होगे ना, लाइफ में उतने मार खाऊगे, motivation के, क्यों, दो तरीके की motivation होती है, एक external, एक internal, external दुनिया देती है, पापा, मम्मी, टीचर्स, दुनिया, है ना, किसी की वीडियो देख लोगे, वहाँ से motivation आ जाएगी, लेकिन वो उस टीक कब तक करती है, hardly एक दिन, दो दिन, पांच मिनेट, है ना, लेकिन internal वाली, बहुत लंबे समय तक रहती है, अपने आपको imagine किया करो, कि मैं doctor बन गया, समझे, उस moment को imagine करोगे न, समझ में आयागा कि, अगर मैं doctor हूँ, तो मेरी life कैसी है, ऐसे imagine करो, मेरा 2 क्रोड का package है, तो मेरी life कैसी है, imagine करो, तब जागे वो approach बनती है, otherwise नहीं बनती है, नहीं ऐसे गलियों में गूमते रहा जाओगे, next, energy consideration, case number 9, energy लिखो सिरफ, energy, energy लिखो सिरफ, energy, energy, बस, energy consideration लिख सकते हो, but energy डालो अभी सरोष, energy, देखो कैसे, case number 9, energy के बारे में कैसे सवाल आएंगे, और कैसे पूछेगा, देखे, सबसे पहले, बढ़ो, energy में होता क्या-क्या है, kinetic energy, potential energy, यही होती है ना, main, तुमने 11th class के अंदर, जो अभी 11th में है, उनके अभी आएगी, और जो 12th में है, dropper है, उन्होंने thermodynamics पड़ी है, क्या वहाँ पे बहुत सारी type की energy आती है, Gibbs energy, Helmolge energy, Gibbs free energy, जो आप जिसको बोलते हो, internal energy, और कौन सी होती है, potential, kinetic, mechanical, ऐसे बोलते हो ना, आप अंदाजा नहीं लगा सकते, कितनी form of energy होती है, बहुत सारी energy होती है, अगर एक energy अगर आप लिखना चाहें, mechanical energy, that mechanical energy consists of hundreds of energies, क्या बोला मैंने, mechanical energy, किसका sum है, बहुत सारी energies का sum है, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा कौन होती है, mechanical में, kinetic और potential सबसे ज़्यादा होती है, बाकी की, थोड़ी-थोड़ी होती है, जिसको count हम करते नहीं, तो ध्यान रखना, total energy, यानि कि total energy, जिसको क्या बोलते हो, mechanical energy, किसके बराबर होती है, kinetic plus potential, क्या इसके इंदर और भी energy होती है, होती है, पर दिखाते, क्योंकि ज़्यादा amount में, होती नहीं, बात समझ में आई, मैंने बोड़ी को यहां से throw किया, कितने से फैका, use है, कितने angle पे फैका, theta पे, यह बोड़ी यहां भी पहुँचेगी, down भी आएगी, मैंने कहा कि, इस बोड़ी की total energy कितनी है, कितनी है, total energy कितनी है, total energy हमेशा congerald रहती है, कब, जब conservative forces होती है, अभी बताऊंगा 11th वालों को, ध्यान रखना, total energy जो आपके teacher बोलते देना, energy can neither be created, nor be destroyed हुए एक low है, देखे उसमें कहते थे, total energy can never be changed, वो ऐसा तभी possible है, जब conservative force हो, यहाँ पर कौन सी force है, gravitational, क्या इसकी acceleration due to gravity, नीचे नहीं नजर आ रही तुमारे, क्या यह gravitational force के effect में, चल नहीं रही है, चल रही है, तो यहाँ पर conservative forces हैं, 11th वाले, ज़्यादा इसको tense होके मत सुनना, मैं गोर रहाँ, conservative, non conservative, दो तरीके की force होती हैं, अगले chapter में आएगा, अभी यहाँ पर मैंने बोला, कि total energy conserved होती है, इस body का mass mallow m है, चिक, मैंने पूछा, potential energy at top बताईए, अच्छा जी, potential energy at top बताईए, यह सवाल है, आच्छा बताओ, क्या आपसे ऐसे सवाल पूछ सकता है, कि यहाँ जाके energy बताओ, क्या आपसे पूछ सकता है, यहाँ जाके energy बताओ, यहाँ जाके energy बताओ, पूछ सकता है ना, तो कैसे करना है, देखिए, सबसे पहले आपको पूछ एक ही बात की पकड़नी है कि total energy मेरको हमेशा क्या रखनी है conserve रखनी है क्या मैं इस position की energy लिख दूँ इस position की total energy यानि के E है किस किस से बनेगी kinetic plus potential क्या यह तो ground पे पड़ी है ground पे potential energy zero, ground की earth की potential energy zero होती है दिमाग में रखना इस बात को तो ground की potential energy कितनी हो गई kinetic क्या होती है half m u square हो गई कोई problem यहां तक done तो मेरी E की value कितनी हो गई half m u square आ गई क्या नहीं आ गई अब इस वाली position की energy लिखू बोलो क्या यहां पे velocity कितनी है इसकी आदत हो गई horizontal velocity कभी भी change top पे पहुंचके कितनी होती है u cos theta बोलो यहां पे kinetic energy top बता सकते हो half m energy कितनी velocity कितनी u cos theta का square बोलो कितनी आई half m u square cos square theta देखा है इसको कभी कौन है e e cos square theta क्या यह kinetic energy top आगई के नहीं आगई येस बाई kinetic energy top आगई है क्या चाहिए मेरे को potential energy चेपू तो मेरी तरब भी देख लो लिखे जा रहे हैं मैं कुछ यहां समझा रहा हूं कानेटिक energy क्या आगई top potential energy top और kinetic energy top को जोड़ूंगा क्या बनेगी total energy बनेगी कितनी मुझे पता है क्या kinetic energy top को जोड़ू potential energy top को जोड़ू क्या total energy बन गई क्या पूरी जर्नी में total energy यहां देखो यहां देखो यहां देखो वो तो सेम रहेगी न कितनी है e total energy कितनी थी वो कभी बदलने वाली क्या तुमारे पास यह है तो यह नहीं आ जाएगी बोलो potential energy top कितनी आएगी e minus e cos square theta कोई प्रॉबलम पक्की बात done ठेक अब क्या kinetic energy top और quotation energy top की रेश्व क्या आएगी very good पहले भी आई थी कल कुछ h1 by h2 t1 by t2 कब आई थी theta 1 plus theta 290 degree का था तब आई थी t1 by t2 आया था 10 theta और 10 square theta बोलो कितना आ रहे potential energy top by kinetic energy top कितना आया 10 square theta इस result को अपनी pocket में रखिए एग्जाम में काम आयेगा सही है कितने topic हुए है अभी तक आज की class में तीन पहला कौन सा था landing top वाला top पे और landing पे velocity वाला कि दूसरा momentum change वाला और अब energy वाला क्या energy में सीख लिया कि total energy क्या रहेगी क्या रहेगी conservative या constant तो कभी change नहीं होने वाली जैसे ही work energy theorem का chapter आएगा तुमारे को अंदाजा होगा कि work energy theorem में कितना दम है क्या था मेरे से क्या हुआ है work energy theorem में बहुत सारे question जल्दी जल्दी होते है energy conservation लगा के समझ में आ रहे है पहले क्या हुआ है okay हाँ जी साइड़ो हाँ जी क्या आकल Friday है ना कल Saturday हाँ Saturday Saturday कोई टेस्ट नहीं है टेस्ट होंगा फिर मेरी क्लास लेने में क्या समस्याद में रहे हुआ मता ना भाई का गहां तेड़ गंड़े अटेस्ट है ratio of kinetic energy to potential energy at top is 3 find theta ऐसे सवाल बनते हैं ऐसे ऐसे कुछ samples हाँ जी 30 degree तेरा 60 आया 60 आया यह ratio देट किसकी है kinetic 2 potential दी हुई है हाँ तो kinetic by potential दी है कितनी 3 potential by kinetic कितनी होगी 10 आजाएगी ना तो यानि के 10 square theta कितनी आएगी 1 by 3 10 theta कितना आएगा 1 by root 3 theta कितना आएगा 30 degree समझे याद रखना है चीज case number 9 लिखिए 10 case number 10 case number 10 heading दालो angle between velocity and acceleration angle between velocity and acceleration angle between velocity and acceleration देखो जान से बाई मैं फिर बोल रहा हूं तुमारे को 15 minute घर रिक्वेस्ट कर रहा हूं तुमसे अपने 4 page 5 page जितने भी होते हैं घर जागे एक बार देख लिया को इतनी बड़ी problem में आ जाओगे और फिर घरवालों को ना घरवालों को problem में डालते हैं आज कल गे बच्चे बाई समझे हैं पैरेंट्स किसी भी बच्चे को किसी भी रीजन से प्रेशान नहीं देख सकते हैं वो फिर decision लेते हैं और उन decision से तुम बच्चते गूमते हो case number 10 angle between velocity and acceleration मुझे बताईए प्रोजेक्टाइल में acceleration कितनी होती हैं जी होती है इसके अलबा दो कोई होती नहीं है na diagram बनाते बाई इस diagram में यह देख़िए यह रहाओ क्या मैंने YES सोचए अभी तोारी body यहां है क्या यहां भी जाएगी यहां भी पाहुँचेगे यहां भी पहुंचेगी, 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 यहां भी पहु velocity यहां थी फिर यहां थी जब यह टॉप पे पहुंचा तो इसकी ऐसे हो गई फिर नीचे आ गई फिर नीचे आ गई फिर और नीचे आ गई फिर और कम हो गई क्या उपज़र कर रहे हो एंगल बिट्विन वी एंड जी डिक्रीजिंग और इंक्रीजिंग देखना पिटा एक बार यहां पर यह यू है देखो एक वेक्टर तो यह हो गया और एक वेक्टर यह हो गया एंगल देखना कितना बड़ा है बड़ा है न क्या एंगल बिट्वि फिर और चोटा हो रहा है, फिर और चोटा हो रहा है फिर 90 हो रहा है, उसके पत फिर decrease हो रहा है, क्या होता है, decrease होता है, लिख लो, angle between V and A, क्या होता है, decreases, case no.11, 5 star, बना लो आराम से पांच सितारा नाम सुनता ही equations of motion एक statement दे रहा हूं ध्यान से सुनिये गाई जिसका paper अभी nearby है तो ध्यान से सुने जिसको दो साल के बाद देना है उनको खुज लिए भी हो नहीं रही है हो जाएगी है ना आपको नहीं कह रहा हूं हाँ अभी तु कह रही थी इसको कि मेरे कोई बोलते हैं ऐसे बोल रही थी जितने भी motion पढ़ोगे क्या बोल रहा हूं हर motion की equation होती है ऐसे प्रोजेक्टाइल motion की भी equation है लिखिए equation of projectile motion equation of projectile motion करें लास्ट टोपिक है आजगी क्लास का द्यांस न सुनिए case number 11 equation of projectile motion equation of projectile motion ठीक है आपने एक चीज नौट की मैंने अभी जितने भी cases आपको कराए मैं बार बार तीन position की बात कर रहा हूं bottom, top, bottom इसके अलावा मैंने कोई position नहीं ली हाँ हमने velocity वाला जो case कराया कौन से वाला ये वाला at any angle at any time वहाँ पे वी यू cos theta by cos phi ऐसा आया था वहाँ पे मैंने बले बीच में कहीं position ले ली अभी मैं क्या कर रहा हूं equation निकालने के लिए देखो motion की क्या कितनी होती हैं तीन ही होती ह लेकिन लगाना कैसे है वो देख रहे हैं गया मैंने माल लिया है कर यहां पहुछ गया कि मैं यहां पहुछ के इसकी height y माल लूँ गया है यहां तह कोई दिखकत कितने से फैका इसको कितने angle बें फैका ये कौन ux ये कौन uy कितना है ये कोतना है u sin theta मुझे यह सिरफ आपको करना क्या है देखो simplicity के लिए लंबे समय तक याद रखने के लिए मैं आपको बार-बार बोल रहा हूँ vector से लेके अभी तक direction mainly दो ही है x और y x में अलग deal किया करो y में अलग deal किया करो चीजें simplify हो जाती है बोलो क्या यहाँ पर x direction लिखू गया क्या y direction लिखू क्या तुम x direction में given parameters लिख सकते हो बोलो u x कितनी u cos theta बोलो acceleration है क्या 0 बोलो u y कितनी u sin theta ay बोलो minus z फिर problem done अब आपका actual में motion हो कहां रहा है कहां हो रहा है y में हो रहा है अगर मैं y direction की बात करो acceleration भी यहाँ आ रही है यहाँ पर h कितनी है h y हो चुकी है height कितनी गई मैंने h y माल लिया इसको solve करें क्या मैं माल लो यहां तक का time इसको कितना लगा t time ले लिये एक question बनाईए बोलो s equals to ut plus half a t square ऐसा था क्या ठीक हो देखें यहां बोलो s क्या बन गया displacement कितनी हुई y में displacement कितनी हो रही है y हो रही है तो s की value कितनी हो गई y मैं किसके लिए लगा रहा हूँ y direction के लिए बोलो यह कौन अगर यह y वाला है तो यह भी यह भी पता है तुम्हारे को y कितनी है बरो u sin theta into t plus या minus minus ay की value तो minus half gt square यहां तो कोई problem खका किस किसको यह समझ में आया कि t का square दिख रहा है इदर इदर t है किसकी power बदल रही है तो this is the equation in quadratic in time तो क्या मैं इसको सीधा करके लिख लो देखो half gt square plus का बना लिए इदर लाके इदर क्या आएगा minus u sin theta into t इदर क्या पढ़ा था already वाई उधर क्या रही है जीरो क्या मैंने quadratic equation बना ली के नहीं बना ली quadratic equation की क्या खास बात होती है अब देखो medical वाले ध्यान दो बहुत सारे बच्चे जोसते हैं कि physics involves a complex mathematics कहां है quadratic तो तुम 10th में पढ़के आये हो क्या quadratic के दो root नहीं होते sum of roots क्या होता है sum of roots ax square plus bx plus c equals to 0 sum of roots alpha plus beta ऐसा होता था नहीं कितना आता था minus पर alpha into beta क्या आता था इतना ही जुरुत है maths की से ज़्यादा जुरुत नहीं है देखो quadratic किसमें t square में क्या यह a जैसे काम कर रहा है क्या यह b की तरह काम कर रहा है क्या यह c की तरह काम कर रहा है सही है बोलो quadratic equation equation समझ में आई half gt square minus u sin theta into t plus y अब सोचो क्या मैं यह वाली equations याद करने में बैठूंगा मैंने करा ही क्या है यह तो मैं शुरु से लिखता आ रहा हूं उसमें मैंने s ut plus half 80 square में value कर रही है और क्या बना ली quadratic sum of roots क्या आएगा देखो मैं माल लेता हूं कितनी value किसकी दो values आएगी t की time की यानिके t1 और t2 तो क्या मैं t1 plus t2 निकाल लो minus b by b कितना u sin क्या minus u sin theta तो minus minus क्या हो जाएगा तो minus minus u sin theta वर दिया by यह बोलो क्या है जी बाय टू यह minus minus कट गया अटा दो इसको जी बाय टू टू पर चला गया बाय जी देखा है इसको कभी को नहीं total time इसका मतलब समझते हो तुम देखो इस line का मतलब समझा रहा हूं अगर इसके दो रूट आ रहे है तो इसका मतलब यह लगाया जा रहा है meaning कि दो time पर यह same height पर होगा देखो क्या एक बार चड़ते हो एक बार उतरते हो अगर मैं इसी diagram को दोबारा तुम्हें समझाने की कोशिश करूं क्या diagram कुछ ऐसा है देखो क्या यहां पहुचो क्या इसकी height यहां पर y थी नीचे उतरते होए यहां भी पर तो क्या है अगर यहां तक इसको time कितना लग रहा है T1 तो यहां तक कितना लग रहा है T2 और हमने result निकाल लिया कि T1 प्लस T2 किसके बराबर कोन है यह capital T T1 प्लस T2 बराबर समझ में आया तो यहां से result क्या निकालोगे क्या एक body दो समय पर same height पर होती है T1 प्लस T2 इकल्स टू T अगर वो आपको एक समय दे दे तो दूसरा समय आ जाएगा क्या नहीं आ जाएगा तो बोलेगा जैसे पांच सेकने के बाद यह इस height पर है और टोटल जरनी का time आपको निकालना पड़ सकता है लग से तो बोलेगा बताईए इस height पर कितनी दर में आएगी कितनी दर में आएगी T2 माइनस T1 फिर T2 माइनस T1 निकालना पड़ेगा तो यहां से conclusion क्या लिख रहा हूं यहां से हां जी क्या लिखूं बोडी दो समय पर सेम हाइट पर हो सकती है लिख लो सेम हाइट पर हो सकती है इक्वेशन और प्रोजेक्टाइल मोशन क्लास नंबर कौन सी है थर्ड तीसरी क्लास केस नंबर 11 पर पहुंच गए लिख लो अभी पूरा नहीं हुआ है यह यहां तो उतारो एक बार अभी पांच टारो इसको टोपिक को गंप्लीट करते हैं हई है कि अच्छा आपने समों फूर्ट्स निकाल है प्रोड़क्ट कितना आएगा इधर से इस डायग्राम को ध्यान रखना इसको इसको देख के बताओ एक हाइट कितने समय के बाद वापिस आजाएगी ये कितना बचेगा थे टी टी इसटी वन बचेगा ना तो टी इस ये मेरे को निकालना हऊँ दस्वी क्लास, दिखाओ तुम्हारे वो 95, 97, 99%, 80, 90, तो आए होंगे, हाँ बताओ, अगर A प्लस B दिया है, और A B दिया है, तो A माइनस B आ जाता है क्या, अरे, अलजेबरा नहीं आता, तो सब्स्टिटुशन कैसे यूज़ करेगी, देख, देखो इधर, अगर आपके पास A प्लस B दिया हो, और A B दिया हो, यह दोनों चीज़ें दिया है, तो A माइनस B कैसे निकलता है, A प्लस B का होल स्क्वेर, यह A माइनस B का होल स्क्वेर, माइनस 4 A B, करके देख लो, सिम आएगा न, A स्क्वेर प्लस B स्क्वेर माइनस 2 A B, a square plus b square plus 2ab minus 4ab will become minus 2ab will be equal इसको ध्यान रखो अभी मेरे पास क्या है वाई t1 plus t2 है t1 t2 है क्या t2 minus t1 आ जाएगा क्या square is करो यहां से लिखे t2 minus t1 बोलो कितना आएगा root में t1 plus t2 का whole square minus 4t1 t2 ऐसा आएगा क्या नहीं आएगा equals 2 अब kinematics याद करो kinematics में ऐसा result आया था क्या नहीं आया copy है खोलो copy और kinematics में देखो मैंने time of crossing a particular height करवाया था क्या नहीं करवाया था time of crossing the particular height motion under gravity निकालो motion under gravity निकालो सारे जिसके पास copy है वहाँ पे देखो t2 minus 8y by g कुछ करके ऐसा आया होगा आया था same result यहाँ आ रहे यह इसलिए दिखा रहा हूं ताकि compare कर सको यह वैसा ही तो है यार यह देखो अगर किसी body को यहां से फैक होगे अगर किसी body को यहां से फैक रहे हो यह यहां gross कर रही है side को इस वाली height को एक बार जाते वे gross करेगी एक बार मैंने यह वाला time निकल वाया था वाही तो है यह बोलो t1 plus t2 कितना है कितना आ गया t t1 गया न यह t2 minus 4 t1 t2 8y by g यह t2 minus 8y by g this is t2 minus t2 t2 minus 8y by जी यह वो समय है जो लगेगा इस height पे दोबारा आने दोबारा बोलो इस height पे दोबारा आने के लिए इतना समय लगेगा इसको delta t लिख सकते हो आप यह वाला delta t एरा delta t कैसा लगा formula बस देखो मैंने कुछ नहीं किया मैंने quadratic बनाई sum of roots लिखा product लिखा t2 minus t1 निकाल लिया t2 minus 8y by z जिसको ठीक ठाग नहीं लग रहा है इसको भूल के इसको देख लो t2 minus 8y by z कि वो समय है जिस पे वापिस उसी height पे आ जाएगी जिते समय के बाद clear है यहां तक मेरी तरफ से finish कि अपाई करें वी बाद प्राद ईको खिचिए अ जिसको भूल